हमें इस एक्सप्रेशन के लिमिट निकालनी है और ये जो एक्सप्रेशन है अगर इसमें हम डायरेक्ट लिमिट रख देते हैं तो हमें ये एक्सप्रेशन कुछ इस तरह से मिलता है, one upon zero into zero, क्योंकि लिमिट जो integration है जब हम उसमें जीरो टू जीरो इंटीग्रेट करेंगे तो इसका integration जो है वो जीरो आता है। तो वन अपॉन जीरो मतलब एक तरह से इन्फिनिटी डॉट जीरो टाइप के फॉर्मेट है। और जब भी इस टाइप के फॉर्मेट होते हैं हम क्या तो उसको जीरो बाय जीरो फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं या इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म में उसकी लिमिट फाइंड आउट करने के लिए। और जब इस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाता है तब हम उसमें lhospital rule लगाते हैं। और lhospital rule क्या कहता है, lhospital rule के हिसाब से हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का सेपरेटली यानी कि अलग अलग डिफ्रेंसिएशन करना है। और ये बात भी ध्यान रखनी है कि lhospital rule एक बार से ज़्यादा अप्लाई किया जा सकता है जब तक हमें इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी या जीरो बाय जीरो फॉर्म मिल रही है। तो यहाँ पर जो ये लिमिट दे रखी थी इस एक्सप्रेशन को मैं फिर से लिख लेता हूँ, limit x tends to zero positive. Zero positive का मतलब है कि हम जीरो को राइट से अप्रोच कर रहे हैं और one upon sine square x integration from x by two से x sine inverse t d t, ये हमें एक्सप्रेशन था। अगर अब यहाँ पर मुझे ये न्यूमरेटर इतने पार्ट को मैं न्यूमरेटर में रख लेता हूँ और जो ये वाला पार्ट है उसको मैं डिनोमिनेटर में रख लेता हूँ, तो इसको मैं लिख सकता हूँ x by two से x sine inverse t d t, ये मेरा न्यूमरेटर पार्ट हो गया और डिनोमिनेटर पार्ट हो गया मेरा साइन स्क्वायर एक्स, इस तरह से। और यहाँ पर limit x tends to zero positive, यहाँ पर इस तरह से मैंने लिखा इसको। अब यहाँ पर मुझे क्योंकि ये आपके जो फॉर्मेट मिल रहा है ये मुझको जीरो बाय जीरो फॉर्मेट मिल रहा है और जीरो बाय जीरो फॉर्मेट मिल रहा है तो मैं इसमें lhospital rule अप्लाई करूंगा, यानी कि मुझे न्यूमरेटर का डिफ्रेंसिएशन करना होगा। तो डिफ्रेंसिएशन अंडर इंटीग्रल साइन यानी कि मैं इसमें leibniz rule भी अप्लाई करूंगा और leibniz rule के अकॉर्डिंग मुझे जो मिलेगा एक्सप्रेशन वो मिलेगा साइन इनवर्स एक्स और फिर अपर लिमिट का डिफ्रेंसिएशन तो वो वन हो जाएगा, माइनस वेरिएबल को रिप्लेस करूंगा लोअर लिमिट से और फिर लोअर लिमिट का डिफ्रेंसिएशन यानी कि वन अपॉन टू और डिनोमिनेटर में हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव यानी कि एक्स स्क्वायर के फॉर्मेट से करेंगे टू साइन एक्स और फिर साइन एक्स का डेरिवेटिव कोस एक्स, और हमारी जो लिमिट थी वो अप्रोच कर रही थी जीरो पॉजिटिव को। अब यहाँ पर आप देखिए फिर से ये जो फॉर्मेट बन रहा है डिनोमिनेटर में इसका मतलब हुआ साइन टू एक्स और जब हम न्यूमरेटर में लिमिटिंग पॉइंट रखेंगे तो ये ज़ीरो बाई ज़ीरो फिर से मिल रहा है हमें, तो हमें इसमें एक बार फिर से lhospital rule को अप्लाई करना होगा। तो साइन इनवर्स एक्स का साइन इनवर्स एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है one upon one minus x square minus one upon square root one minus x by two का होल स्क्वायर, और फिर एक्स बाई टू का आपको डिफरेंशिएशन करना होगा, वो होगा वन अपॉन टू, और वन अपॉन टू आपका पहले से मौजूद था। यहाँ पर साइन टू एक्स का जब आप डिफरेंशिएशन करेंगे तो टू कोस टू एक्स मिलेगा, और जो ये लिमिट थी ये कहाँ से जा रहे कहाँ को जा रही थी, ये ज़ीरो से ज़ीरो पॉजिटिव की तरफ थी। अब आप इसमें जब ज़ीरो पॉजिटिव रखेंगे तो यहाँ पर डिनोमिनेटर में ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि नॉन ज़ीरो नंबर आएगा, तो हमें मिलेगा one upon one minus one upon one into one upon four divided by two, और जब हम इसको इवेल्युएट करेंगे तो ये हमें मिलेगा थ्री बाई एट। यानी कि अब आप देख लीजिए कौन सा ऑप्शन थ्री बाई एट दे रहा है, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा।